न्यूज़ डिस्कस करते हैं लैंड डिग्रेडेशन के अंडर। सबसे पहली न्यूज़ है यूएनसीसीडी डाटा डैशबोर्ड के बारे में। देखिए, United Nation Convention to Combat Desertification इकलौती ऐसी कन्वेंशन है जो कि लैंड की रिस्टोरेशन की बात करती है। इन्होंने अपना सबसे पहला डाटा डैशबोर्ड जो है उसको लॉन्च किया था। 1992 के 1992 में रियो के अंदर एक मतलब आप बोल लीजिए समिट हुआ था। आपने स्टैटिक पोर्शन में पढ़ा भी होगा। उस समिट के दौरान तीन कन्वेंशन वहाँ से सामने आई। एक आपकी यूएनएफ ट्रिपल सी जिसके बारे में हम पहले पार्ट में कर चुके हैं, फिर एक आपकी कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, एक आपकी यूएनसीसीडी। सो यूएनसीसीडी जो डैशबोर्ड है इसमें बेसिकली 106 126 कंट्री हैं जिनका डाटा जो है वो स्टोर किया जाएगा। अब आम सी बात है, हम डेजर्टिफिकेशन से फाइट करने की कोशिश करें, यानी कि डेजर्ट जो है वो एक्सपेंड नहीं होना चाहिए। तो ये जो डैश डैशबोर्ड है ये भी इसी चीज का रिपोर्ट रिलीज करेगा कि कौन-कौन सी कंट्रीज डेजर्टिफिकेशन को कंट्रोल करने के लिए कैसा कैसा परफॉर्म कर रही हैं। इसकी कुछ फाइंडिंग्स हैं जिसमें ये पाया गया कि 2015 से 19 तक, विच मींस कि चार साल जो पिछले देखे हम, तो 100 मिलियन हेक्टेयर्स के आसपास हेल्दी जो लैंड था वो डिग्रेड हो चुका है, या फिर कह लीजिए डेजर्ट की तरफ जा रहा है। इंडिया का 9.45% जो लैंड एरिया है वो भी डिग्रेड हो चुका है। इसके अलावा 36.8% of India's land area is affected by drought, जहां पे सूखा पड़ रहा है। और सबसे ज्यादा सीवियर डिग्रेडेशन अगर देखा जाए तो वो एशिया के इलाकों में नहीं बल्कि ईस्टर्न और central Asia, particularly Latin America और कैरेबियन के इलाकों में देखने को मिल रहा है। लैंड डिग्रेडेशन का मतलब क्या होता है? इसका मतलब है कि लैंड का, लैंड के ऊपर जो सॉइल होती है वो डिटीरियोरेट हो रही है, है ना, उसकी जो प्रोडक्टिव कैपेसिटी है वो धीरे धीरे करके खत्म हो रही है, प्रेजेंट में भी और फ्यूचर में भी खत्म हो जाएगी। 109 कंट्रीज ऐसी हैं जिन्होंने वॉलंटरली खुद से ही लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रलिटी के टारगेट सेट किए हैं। अब ये टर्म क्या है? देखिए, लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रलिटी मैंने आपको पिछली बार करवाया था ना, कार्बन न्यूट्रलिटी या फिर नेट न्यूट्रलिटी, जिसका मतलब था कि हम लोग ग्रीन हाउस गैस के एमिशन को कंप्लीटली जीरो कर देंगे। इसका मतलब ये नहीं है वो एमिट नहीं होंगी, लेकिन जितनी एमिट होंगी उतनी ही यूटिलाइज भी हो जाएंगी, ऐसा कुछ प्रोसेस रहता है। ऐसे ही लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रलिटी का मतलब है कि लैंड का डिग्रेडेशन कंप्लीटली स्टॉप हो जाएगा। ये टारगेट 2030 तक के लिए सेटअप किया गया है, जिसमें amount and the quality of land resources which are required by us to enhance the food system या फिर स्टेबिलिटी के लिए जो भी चाहिए हमें लैंड, वो एकदम इंक्रीज होगा, उसकी क्वालिटी अच्छी बनी रहेगी, वो खराब होना बंद हो जाएगा। United Nation Convention to Combat Desertification की अगर बात की जाए, जैसा मैंने कहा, it is only legally binding framework जो कि डेजर्टिफिकेशन को एड्रेस करती है, साथ में ड्राउट को एड्रेस करती है। 1994 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। 197 इसकी पार्टीज हैं या मेंबर्स हैं, 196 कंट्रीज अलग हैं और एक आपका इंडिया और यूरोपियन यूनियन है। इंडिया के में जो इसकी इंप्लीमेंटिंग मिनिस्ट्री है वो मिनिस्ट्री ऑफ environment है। ग्लोबल ड्राउट स्नैपशॉट रिपोर्ट, इसको सीओपी 28 के दौरान रिलीज किया गया था, इसी की जो कॉन्फ्रेंस हुई थी। इसके अलावा यूएन डबल सी डी के द्वारा एक फ्रेमवर्क जारी किया गया जो 2018 में रिलीज हुआ था। 2018 से लेकर 2030 तक उस फ्रेमवर्क को इंप्लीमेंट किया जाएगा, जिसका मेन फोकस क्या रहेगा, लैंड डिग्रेडेशन को मिटिगेट करना, उसमें एडेप्टेशन लेके आना, उसको मैनेज करना, फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल जो रिसोर्सेज हैं उनको मोबिलाइज करना और लैंड डिग्रेडेशन की जो कंडीशन है उसको धीरे धीरे करके इंप्रूव करना। अब इंडिया ने पर्टिकुलरली कौन कौन से इनिशिएटिव लिए लिए हैं अंडर दिस कन्वेंशन? इंडिया ने एक प्लेज लिया है जो कि बोला गया था कि वॉलंटरी आप ले सकते हो वो प्लेज जिससे आप लैंड डिग्रेडेशन को रोकोगे। सो इंडिया ने ये वॉलंटरीली बॉन्ड चैलेंज के प्लेज को ज्वाइन किया है। ये बॉन्ड चैलेंज का प्लेज कुछ नहीं है, ये भी लैंड डिग्रेडेशन को रोकने के लिए ही है, जिसमें पर्टिकुलर टारगेट है कि कितने हेक्टेयर के लैंड को आप रिस्टोर करोगे। तो इंडिया ने ये कहा है कि 26 मिलियन का जो हेक्टेयर का डिग्रेडेड लैंड है उसको हम 2030 तक क्या कर देंगे, रिकवर करके सही कर देंगे। डेजर्टिफिकेशन और लैंड डिग्रेडेशन का एटलस जो है इंडिया का वो भी डेवलप किया गया है, जिसमें जो भी इलाके इंडिया के जो डेजर्ट बनते जा रहे हैं उसको हम मैपिंग के थ्रू स्टडी करके दोबारा से रिकवर करेंगे और ये एटलस इसरो की मदद से प्रिपेयर किया गया है। इंटीग्रेटेड वाटरशेड मैनेजमेंट प्रोग्राम है, national mission for green India जिसमें ग्रीनरी और फॉरेस्ट को प्रमोट करना है, सस्टेनेबल लैंड मैनेजमेंट प्रोग्राम और नेशनल एफॉरेस्टेशन प्रोग्राम, ये सब जो है ये इंडिया के ही प्रोग्राम है फॉर दिस कन्वेंशन। अगली बात करेंगे सैंड एंड डस्ट स्टॉर्म्स की। सो देखिए ये एक रिपोर्ट है, ये रिपोर्ट जो पूरी है इसका नाम है वो है sand and dust storm, a guide to mitigation adaptation policy and risk management measure in agriculture. इसको जारी किया है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन आपकी यूनाइटेड नेशन का ही हिस्सा है। आप जरा मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि एफएओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, बिकॉज यूपीएससी हेडक्वार्टर पे कई बार क्वेश्चन पूछता है स्टेटमेंट बना के। सैंड एंड डस्ट स्टॉर्म की अगर बात करें तो क्या है, आंधी तूफान चलते हैं हिंदी में अगर देखें तो, तो जब भी स्ट्रॉन्ग या टर्बुलेंट विंड चलती है जिसमें छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं तो वो अपने साथ क्या करते हैं, जो भी ड्राई सरफेस होता है उसकी मिट्टी को उखाड़ के ले चल, ले जाते हैं। अगर तो वो वहां पे आंधी तूफान चल रहा है जहां पे बहुत सारा वेजिटेशन कवर है तब तो मिट्टी नहीं उड़ेगी, लेकिन जहां वेजिटेशन कवर नहीं है वहां पर ये मिट्टी उड़ने के प्रोसेस को या फिर लैंड के खत्म होने के प्रोसेस को और ज्यादा क्या कर देते हैं, फास्ट कर देते हैं। 75% ऑफ ग्लोबल डस्ट नेचुरल सोर्सेज से आती है, 25% एंथ्रोपोजेनिक सोर्सेज से आती है। अभी आज के टाइम पे तो मेजर जो एंथ्रोपोजेनिक सोर्सेज हैं उनमें आपका लैंड यूज का चेंज होना एक कारण है, एग्रीकल्चर एक कारण है और डिफॉरेस्टेशन भी एक कारण है। इसके इंप्लीकेशंस क्या क्या होते हैं? देखिए मिट्टी उड़ना कोई गलत बात नहीं है, हवा चलेगी तो उड़ेगी, लेकिन नुकसान क्या है, जब भी ये सैंड या डस्ट पार्टिकल उड़ते हैं ये उड़ते उड़ते पहुंच जाते हैं ग्लेशियर्स के पास। जब ये ग्लेशियर्स के ऊपर डिपॉजिट होंगे तो याद कीजिए हमने एल्बेडो के इफेक्ट के बारे में पढ़ा था। सो, दरअसल क्या होगा, ग्लेशियर व्हाइट होता है, सन रेज जो भी ग्लेशियर के ऊपर व्हाइट चीज के ऊपर पड़ेंगी, व्हाइट रिफ्लेक्ट मैक्सिमम, तो व्हाइट रिफ्लेक्ट कर देता है सन रेज को। तो इस वजह से हम ये कह सकते हैं कि स्नो का एल्बेडो जो है वो मैक्सिमम होता है, रिफ्लेक्टिव कैपेसिटी मैक्सिमम होती है। लेकिन यही ग्लेशियर जो व्हाइट है इसके ऊपर जब डस्ट जमा हो जाएगी तो इसका जो व्हाइट कलर है वो चेंज होना शुरू हो जाएगा। जब व्हाइट कलर चेंज होगा तो सन की लाइट जितना ये रिफ्लेक्ट कर पा रहे थे उतना नहीं कर पाएंगे, इसका एल्बेडो कम हो जाएगा। अगर एल्बेडो कम होगा तो इसका मतलब सन की लाइट हम रिफ्लेक्ट बैक नहीं करके एब्जॉर्ब कर रहे हैं।
अगर एब्जॉर्ब कर रहे हैं which means कि और भी ज्यादा ग्लोबल वार्मिंग होगा, और भी ज्यादा गर्मी बढ़ेगी, क्योंकि हमें एब्जॉर्प्शन तो अब करना नहीं है ना ज्यादा सन रेज का, क्योंकि ऑलरेडी हमारे यहाँ पे ग्रीन हाउस गैसेस से एब्जॉर्प्शन बहुत ज्यादा है सन रेज का। और एक फैक्टर यहाँ पे हो गया सैंड के थ्रू कि सैंड ग्लेशियर पे जमा होगी, उससे बहुत ज्यादा वार्मिंग इफेक्ट आएगा। और फिर और नुकसान, जब गर्म हो जाएगा ग्लेशियर तो मेल्ट होगा, उसका आइस पिघलेगा, तो जो कि नेचुरली नहीं हो रहा है। इसके अलावा और इम्प्लीकेशन क्या है कि जब एग्रीकल्चर जो हमारा होता है उसमें यील्ड इफेक्ट होती है, कह लीजिए प्रोडक्टिविटी इफेक्ट होती है, क्योंकि जब ये सैंड जो है ये पेड़ पौधों पे या लगी हुई जो फसलें होती हैं उन पे जाके जोर जोर से टकराती है तो प्लांट्स को डैमेज कर देती है, प्लांट्स की रूट्स को डैमेज कर देती है। इस प्रोसेस को कहते हैं सैंड ब्लास्टिंग। अब हम लोगों ने क्या इनिशिएटिव लिए हैं इसको कंट्रोल करने के लिए? ग्लोबल लेवल पे क्या इनिशिएटिव है? एक कन्वेंशन है, जैसा हमने कहा यूएनसीसीडी की, जो कि 1994 में आई थी, 96 में इन्फोर्स की गई थी। फिर United Nation coalition on combating sand और डस्ट स्टॉर्म, ये आपका सीओपी 14 के दौरान लॉन्च किया गया इनिशिएटिव था, ये यूएनसीसीडी का ही पार्ट है। सैंड एंड डस्ट स्टॉर्म का प्रोजेक्ट जो है वो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा भी चलाया जा रहा है। डब्ल्यूएमओ का हेडक्वार्टर भी कमेंट सेक्शन में बताइए। इनिशिएटिव बाय इंडिया की अगर बात की जाए, सो अरावली ग्रीन प्रोजेक्ट इंडिया के द्वारा चलाया जा रहा है। दरअसल आप लोगों ने अफ्रीका कॉन्टिनेंट ज्योग्राफी में पढ़ा होगा, जहां पे साहेल नाम का एक रीजन है। जब हम मैप देखते हैं ग्लोब का एटलस, तो साहेल का इलाका दिखता है। उस साहेल के इलाके में बहुत सारे पेड़ लगा के एक वॉल बनाई जा रही है पेड़ों की, जिसको ग्रीन वॉल कहते हैं। क्या कहते हैं? Green wall. ये green wall initiative Africa continent के साहेल इलाके में इसलिए चलाया जा रहा है क्योंकि जब आप एटलस देखेंगे तो आप पाएंगे कि साहेल के इलाके के बिल्कुल पास है आपका सहारा डेजर्ट। उस सहारा डेजर्ट की मिट्टी दरअसल उड़ उड़ के साहेल और उसके पास के इलाकों को भी डेजर्ट में कन्वर्ट कर रही थी। डेजर्ट का एक्सपेंशन ना हो पाए इसलिए ग्रीन वॉल इनिशिएटिव वहां पे चलाया गया, जिसको फॉलो अप करते हुए इंडिया में अरावली ग्रीन प्रोजेक्ट चलाया गया। बिकॉज you know कि अरावली एक रेजिडुअल माउंटेन है, बहुत पुरानी माउंटेन है, पहाड़ियां हैं, अब उनसे बहुत सारी मिट्टी उड़ती भी है अरावली से क्योंकि वो पूरी बंजर है एक तरीके से। तो ये अरावली ग्रीन वॉल प्रोजेक्ट क्या करेगा, अरावली के पास वाले इलाकों में ग्रीनरी लगाएगा या फिर पेड़ पौधे लगाएगा, ताकि अरावली का जो मतलब इम्पैक्ट है, उसका जो डस्ट स्टॉर्म है वो आसपास के इलाकों को खराब ना करे। इसमें अरावली हिल रेंजेस के अराउंड हम बफर क्रिएट करेंगे, किसका, ग्रीनरी का। अगली आपकी स्कीम जो इनिशिएटिव है इंडिया के द्वारा, इंडिया के इंडिया के द्वारा चलाया गया है वो है national mission for green India. ये national action plan on climate change का हिस्सा है, जिसके तहत आठ मिशन ऑलरेडी चलाए गए हैं, जिनको हमने पिछले पार्ट में देखा भी था। कुछ और इंपॉर्टेंट न्यूज इसके अंदर, सबसे पहले ग्राउंड लेवल ओजोन। मैंने आपको कहा था ओजोन दो तरीके से मिलती है, एक ट्रोपोस्फेयर में, एक आपकी स्ट्रेटो में। स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन की लेयर हमें प्रोटेक्ट करती है, लेकिन ट्रोपोस्फेयर के अंदर ये एक पॉल्यूटेंट है। So central pollution control board के द्वारा कहा गया कि ग्राउंड लेवल का जो ओजोन है ये दिल्ली में सबसे लीडिंग पॉल्यूटेंट बन के सामने आया है। ट्रोपोस्फेयर की इस ओजोन को हम लोग बैड ओजोन कहते हैं। ये प्राइमरी पॉल्यूटेंट नहीं है, this is the secondary pollutant. देखिए अगर आपको environment पूरा कंप्लीट करना है तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा, स्टैटिक आपको करवा दिया जाएगा चैनल पे।
दो तरीके के पॉल्यूटेंट होते हैं, एक होता है प्राइमरी, एक होता है सेकेंडरी। प्राइमरी का मतलब जो सबसे फर्स्ट स्टेप में पॉल्यूटेंट बना, फॉर एग्जाम्पल कार्बन डाइऑक्साइड। ऐसे कार्बन डाइऑक्साइड आपने कोयला जलाया, एमिट होगी, सीधी एमिट होगी, लकड़ी जलाई तो CO2 निकला, है ना, ये प्राइमरी है, पहले ही फेज में वो पॉल्यूटेंट निकला। लेकिन सेकेंडरी पॉल्यूटेंट होते हैं जो प्राइमरी पॉल्यूटेंट के ही आपस में रिएक्शन करने के बाद पैदा होते हैं, ये डायरेक्टली पैदा नहीं होते। तो जो ओजोन है वो डायरेक्टली नहीं बनती है, वो कैसे बनती है? जब नाइट्रोजन ऑक्साइड्स वॉलेटाइल कंपाउंड्स के साथ मिलते हैं और दोनों सनलाइट की प्रेजेंस में मिलते हैं तभी आपका बनता है ये ग्राउंड लेवल ओजोन। इसके लिए सनलाइट चाहिए, स्टेगनेंट एयर चाहिए, नाइट्रोजन ऑक्साइड चाहिए, वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड चाहिए। ये कंडीशंस के बाद ही आपका सेकेंडरी पॉल्यूटेंट बनेगा। सो दो primary pollutant are responsible for this ozone, जो कि एक सेकेंडरी पॉल्यूटेंट है। इसके सोर्सेस क्या क्या है? ऑब्वियसली जहां से नाइट्रोजन ऑक्साइड और वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड निकलेंगे वही तो एक सोर्स है ना इसके बनने का। तो ये सब कहाँ से निकलता है? कार से निकलता है, पावर प्लांट से, इंडस्ट्री से, रिफाइनरी से, केमिकल प्लांट से। इसके इफेक्ट्स क्या क्या है? इससे कफिंग होती है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होती है, वेजिटेशन जो है वो डैमेज होती है। अगली बात करेंगे champions of the earth award की। यूनाइटेड नेशन environment प्रोग्राम के द्वारा 2023 के अवार्ड अनाउंस किए गए। इनका मेन पर्पस रहता है इंडिविजुअल्स, ग्रुप्स और ऑर्गेनाइजेशंस को ऑनर करना जिन्होंने environment के लिए काम किया है। 2005 से ये हर साल दिए जाते हैं। यूनाइटेड नेशन का सबसे हाईएस्ट एनवायरमेंटल ऑनर है ये, जिसमें लीडर्स को, गवर्नमेंट को, सिविल सोसाइटी और प्राइवेट सेक्टर को रिकग्नाइज किया जाता है। 2023 के जो अवार्ड दिए गए हैं वो प्लास्टिक पॉल्यूशन को एलिमिनेट करने की कैटेगरी में दिए गए हैं। अब ये चार जन को दिए गए हैं, मतलब चार पर्टिकुलर कंडीशंस में दिए गए हैं, ये ध्यान रखेंगे। सबसे पहला मिला है पॉलिसी लीडरशिप की कैटेगरी में, ये मिला है मेयर जोसेफिना बेलमोंटो को, जो कि फिलीपींस के हैं, और इन्होंने सिंगल यूज प्लास्टिक को वहां पे बैन किया। इसके बाद मिला है इंस्पिरेशन और एक्शन की कैटेगरी में, जो एलन मैकरूथर फाउंडेशन को मिला है, जो कि यूके की फाउंडेशन है, जिन्होंने प्लास्टिक को किस तरीके से हम अपनी मेन स्ट्रीम लाइफस्टाइल में खत्म कर सकते हैं लाइफ साइकिल में, उसके बारे में इनिशिएटिव लिया। अगला है एंटरप्रेन्योर विजन कैटेगरी का अवार्ड, ये दो जनों को मिला, ब्लू सर्कल चाइना को, जो कि एक ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज करके और आईओटी का यूज कर कर प्लास्टिक पॉल्यूशन को ट्रैक कर रहे हैं और मॉनिटर कर रहे हैं। दूसरा मिला जॉस मोनियल मॉलर को, जो कि चिली के हैं, जो सोशल एंटरप्राइज के एक फाउंडर हैं, जिन्होंने एक रिफिल सर्विस निकाली थी जिससे प्लास्टिक पॉल्यूशन जो है वो यूज किया जा सकता है और रिड्यूस किया जा सकता है, क्योंकि आप प्लास्टिक को कहीं ना कहीं एडजस्ट करके यूज करोगे। अगला मेरा साइंस एंड इनोवेशन की कैटेगरी में, ये council for scientific and industrial research South Africa की जो है उनको मिला, क्योंकि उन्होंने कटिंग एज टेक्नोलॉजी निकाली, रिसर्च किया जिससे प्लास्टिक पॉल्यूशन को इनोवेटिव मेथड से टैकल किया जा सकता है। नेक्स्ट बात करेंगे इथाइलिन ऑक्साइड की। यूरोपियन कमीशन ने इथाइलिन ऑक्साइड को पेस्टिसाइड रेजिड्यू कह के संबोधित किया है। देखिए पेस्टिसाइड मतलब जो हम यूज करते हैं they are not good for environment, right, लेकिन फिर भी करना पड़ता है बिकॉज क्रॉप प्रोडक्शन उससे इनरिच होता है, या कह लीजिए आसानी से पेस्टिसाइड से बचा रहता है। तो इथाइलिन ऑक्साइड क्या है, जब भी पेस्टिसाइड हम छिड़कते हैं उसका बचा हुआ अवशेष है, इसको पहले फ्यूमिगेंट कहा जाता था, पर अब इसको अगर पेस्टिसाइड रेजिड्यू कह दिया मतलब ये फ्यूमिगेंट से ज्यादा खतरनाक है।
इस पे रोक लगाई जा सकती है। सो, इसका मतलब जितने भी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट हम यूरोपियन यूनियन में अभी तक एक्सपोर्ट कर रहे थे उनको वो इस पेस्टिसाइड रेजिड्यू के लिए टेस्ट करेंगे। पहले वो नहीं करते थे because it was earlier fumigant, ये चीज ध्यान रखेंगे। इथाइलिन ऑक्साइड क्या है? ये दरअसल केमिकल्स के तौर पे यूज किया जाता है, एंटी फ्रीजिंग इसकी प्रॉपर्टी होती है, ये फ्लेमेबल भी होता, फ्लेमेबल होता है, मतलब जल्दी इसको आग लग जाती है, कलरलेस गैस है, इसका स्वीट सा ऑर्डर होता है, छोटे से अमाउंट में इसको यूज किया जाता है पेस्टिसाइड के तौर पे, और ये कार्सिनोजेनिक भी है, मतलब इससे कैंसर होने का चांस हाई रहता है। तो ethylene oxide will now be considered as pesticide residue by the European Union. अगली बात करेंगे एंडोसल्फान की। देखिए एंडोसल्फान भी आपका एक खतरनाक पेस्टिसाइड है जिसको बैन किया जा चुका है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने कर्नाटका और केरला की गवर्नमेंट को कहा है कि आप लोग मिंची पवाड़ू नाम का कसारागोड डिस्ट्रिक्ट में केरला में जो जगह है वहां पे डंपिंग कर रहे हो एंडोसल्फान का, आपको उसको कंट्रोल करना होगा। देखिए एंडोसल्फान एक ऑर्गेनोक्लोरिन पेस्टिसाइड है जो कि अलग-अलग इंसेक्ट्स को और अलग-अलग जो माइट्स होते हैं, मतलब कीड़े होते हैं, उनको कंट्रोल करने के लिए डाला जाता है। ये कीड़े वीट पे, टोबैको, कॉटन, हर एक क्रॉप पे लग जाते हैं। ये जो आपका एंडोसल्फान है, ये पेस्टिसाइड इतना खतरनाक है कि इसको Rotterdam convention on the prior informed consent और Stockholm convention on persistent organic pollutant का हिस्सा बनाया गया है। ये दोनों कन्वेंशन क्या है, I will make the separate video on the convention, वहां आपको डिटेल में समय लग जाएगा। बस ये समझिए कि इंटरनेशनल लेवल की ये जो कन्वेंशन है ये दरअसल डील करती है कि इस तरीके के हार्मफुल केमिकल्स को आप ट्रेड नहीं कर सकते, किसी दूसरे देश में उन-, उनके कंसेंट के बिना भेज नहीं सकते। इनके इफेक्ट क्या है, एंडोसल्फान से बहुत सारा न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम होता है, ब्रेन को दिक्कत होता है, रिप्रोडक्टिव प्रॉब्लम होता है। नेक्स्ट बात करेंगे पेट्रोलियम कॉक और पेटकॉक की। सुप्रीम कोर्ट ने commission for air quality management को ये कहा है कि हाई क्वालिटी, मतलब जो हाई पॉल्यूटिंग पेटकोक है उसके डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड जितने भी इश्यूज हैं उनको एड्रेस कीजिए। पेटकोक क्या है, देखिए एक तो सिंपली कोक होता है, एक होता है पेटकोक। पेटकोक एक कार्बन रिच सॉलिड मटेरियल है। जब भी आपका ऑयल रिफाइनिंग होता है, रॉ वाला जो ऑयल है उसका जब रिफाइनिंग किया जाता है या फिर जब वो अपने फाइनल क्रैकिंग प्रोसेस में होता है, तब आपका ये पेटकोक बनता है। इसको कोयले की जगह पे ज्यादा यूज किया जाता है, मतलब इट इज बीइंग प्रेफर्ड। क्यों इसको प्रेफर किया जाता है? क्योंकि इसकी हायर कैलोरीफिक वैल्यू है। ये जब जलता है तो पीछे इतना ज्यादा रेजिड्यू या ऐश नहीं छोड़ता। ये हाइड्रोफोबिक है, लेस वॉलेटाइल है और लो ऐश रेजिड्यू रहता है इसका। इसको सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग में, लाइम किल्न्स में, इंडस्ट्रियल बॉयलर्स में और एल्यूमिनियम एनोड में भी यूज किया जाता है। और इंडिया पेटकोक यूज करने का आदी है because it is you know much in energy, ज्यादा जलता है, ज्यादा मतलब एनर्जी प्रोड्यूस करता है एज कंपेयर टू कोल, और फिर इसको हमें कई बार इंपोर्ट भी करना पड़ता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगली बात करेंगे पॉलीइथाइलिन टेरेपथैलेट डिग्रेडिंग एंजाइम के बारे में। रिसर्चर ने पेट 46 नाम का एक एंजाइम आइडेंटिफाई किया है जो दरअसल एक डीप सी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। ये क्या करता है, ये एक लाइट, मतलब ये जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है इसको आप ध्यान से समझिएगा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अंदर ये पाया गया। पेट एक लाइट वेट प्लास्टिक है। ये वाला प्लास्टिक जो है इसको हम फूड्स को पैकेज करने के लिए, सॉफ्ट ड्रिंक वाटर को पैक करने के लिए यूज करते हैं। अब ये पेट 46 नाम का जो एंजाइम है ये बहुत यूनिक है क्योंकि ये डिग्रेड आसानी से नहीं हो पाता, लेकिन जब ये डिग्रेड हो भी गया उसके बावजूद भी ये डीप सी ऑर्गेनिज्म में, समुद्र में बहुत गहरे लेवल पे जाके छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म में पाया गया। तो मतलब प्लास्टिक का कंजम्पशन माइक्रो ऑर्गेनिज्म तक भी बढ़ चुका है। वो कहाँ से कंज्यूम कर रहे हैं प्लास्टिक को? In the form of PET 46। PET degrading के कुछ और एंजाइम है जैसे कि पेटेज हो गया, मैटेज हो गया, टीएससी कट वन हो गया, ये सब एंजाइम इसको तोड़ने में मदद करते हैं। अगली बात करेंगे ग्रेट पैसिफिक गार्बेज पैच की। ये बहुत ही खतरनाक सी चीज है। पैसिफिक के अंदर एक जगह पे कूड़ा या स्पेसिफिकली प्लास्टिक ऐसे जमा हो रखा है कि वो प्लास्टिक एक गायर के फॉर्म में घूमता है। मतलब ऐसे आपको समुद्र के अंदर ऐसे गोल गोल घूमता हुआ नजर आएगा जैसे कोई साइक्लोन घूम रहा होता है, पर वो प्लास्टिक का वेस्ट है। साइंटिस्ट ने बहुत सारे कोस्टल लाइफ फॉर्म जो है उनमें ये फाइंड आउट किया कि कॉलोनाइज प्लास्टिक आइटम जो है वो दरअसल ग्रेट पैसिफिक गार्बेज पैच में कंट्रीब्यूट कर रही है। मतलब हर एक कोस्टल, कोस्टल एरिया से ही कूड़ा जा जाके उस गार्बेज पैच का हिस्सा बन रहा है। ये जो गायर है या गार्बेज पैच है ये नॉर्थ पैसिफिक ओशियन में है। इसको पैसिफिक ट्रैश वॉर्टेक्स भी कहते हैं। वॉर्टेक्स आप याद कीजिए, पोलर वॉर्टेक्स मैंने आपको करवाया था, घूमता हुआ साइक्लोन। तो एक तरीके का ये ट्रैश कूड़े का वॉर्टेक्स है घूमता हुआ। इसमें अलग अलग डेब्रीज पाई जाती हैं। इसके आसपास में आपको नॉर्थ पैसिफिक सब ट्रॉपिकल गायर की बाउंड्री मिलेंगी। घूमता हुआ कूड़ा जो है ना नॉर्थ पैसिफिक वहां पे बाउंड्री बनाता है वो कूड़ा, वहां तक वो घूमता है। ई वेस्ट की बात करते हैं इंडिया में। सो जितने भी इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट होते हैं या फिर इनके जो पार्ट्स होते हैं, अगर आप उनको ऐसे डिस्पोज ऑफ कर देते हो you know without getting discarded in appropriate manner, तो वो वेस्ट बन जाता है। उसको कहते हैं electronic waste. India third largest electronic waste का प्रोड्यूसर है पूरे वर्ल्ड में आफ्टर चाइना एंड यूएसए। इसके बहुत सारे नेगेटिव इंपैक्ट हैं जैसे आपकी हेल्थ पे, ENVIRONMENT पे, सोसाइटी पे। ई वेस्ट के लिए हमने ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2022 निकाला था, जिसमें हर एक मैन्युफैक्चरर, प्रोड्यूसर, रिफर्बिशर, डिसमेंटलर और रिसाइकलर की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो ई वेस्ट को मैनेज करे। एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी रेजीम भी इसके तहत निकाला गया था। ईपीआर जो है इसको बेसिकली ई वेस्ट रूल्स 2011 के तहत इंट्रोड्यूस किया गया था। एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब ये है कि जो भी प्रोड्यूस करने वाले हैं इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स को, उन्हीं की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो उस वेस्ट को भी मैनेज करें जब तक वो खत्म नहीं हो जाता। ईपीआर का मतलब प्रोड्यूसर को एनवायरमेंटली साउंड मैनेजमेंट प्रोडक्ट बनाने होंगे जब तक उनकी लाइफ एंड नहीं हो जाती। अगर एनवायरमेंटली साउंड प्रोडक्ट नहीं है तो जब वो खत्म होगा प्रोडक्ट तो आप जाके प्रोड्यूसर को ही रिटर्न करोगे। इंपैक्ट क्या है इसका ई वेस्ट का? इसमें lead, mercury, cadmium, flame retardant, ये सब हजार्डस सब्सटेंस होते हैं जो हमारी हेल्थ पे नुकसान पहुंचाते हैं। अगली बात करेंगे इनविजिबल ई वेस्ट की। इनविजिबल ई वेस्ट जो है ये दरअसल इंटरनेशनल ई वेस्ट डे पे खासा फोकस किया गया। ये जो डे है ये एनुअल अवेयरनेस क्रिएट करता है किस चीज के बारे में कि इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट हमें कैसे जो है वो मतलब, अ, उसको सॉर्ट आउट करना चाहिए। इनविजिबल ई वेस्ट वो इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स होती हैं जिनको हम रिकॉग्नाइज नहीं कर पाते या फिर प्रॉपरली रिसाइकल नहीं कर पाते। इसका मतलब ये नहीं है कि ये वेस्ट हमें दिखता नहीं है, बस ये हमारी आंखों के सामने नहीं आ पाता क्योंकि हम इसको इग्नोर कर देते हैं। जैसे आपकी यूएसबी की केबल होगी, पावर टूल हो गए, स्मोक डिटेक्टर, एलईडी की एक्सेसरीज होगी। अगली बात करेंगे one stop centre for zero waste के बारे में। गवर्नमेंट इसको लॉन्च करेगी। ये दरअसल वेस्ट को मैनेजमेंट करने वाला एक सेंटर रहेगा जिसमें रिड्यूस, रिसाइकल और रीयूज की प्रॉपर्टी यूज की जाएगी। इसमें सिटीजन्स, कमर्शियल एंटरप्राइज मिलकर क्या करेंगे, जितना भी वेस्ट होता है उसको प्रोसेस करेंगे, चाहे वो प्लास्टिक आइटम हो, चाहे क्लोथ हो, चाहे जूतों का वेस्ट हो, चाहे बुक्स हो। सेंटर्स जो है इनमें आइटम्स को अलग अलग स्टेक होल्डर्स को दे दिया जाएगा, जिनका जो भी डोमेन होगा वो उस उस प्रोडक्ट का वेस्ट हैंडल करेंगे। इससे सर्कुलर इकोनॉमी में कॉन्ट्रीब्यूशन रहेगा क्योंकि वेस्ट को हम रीयूज भी कर रहे हैं। ट्रिपल आर का जो सेंटर का मैकेनिज्म है ये दरअसल नेशन वाइड कैंपेन का हिस्सा है। कैंपेन है आपका मेरी लाइफ मेरा स्वच्छ शहर, my life my clean city. इसको स्वच्छ भारत मिशन अर्बन 2.0 के तहत लॉन्च किया गया था और ये ministry of housing and urban affairs के द्वारा चलाया जा रहा है। अगली बात करेंगे international day of zero waste के बारे में। पहली बार international day of zero waste जो है इसमें हर किसी को इनकरेज किया गया कि कैसे आप वेस्ट को मिनिमाइज कर सकते हो और सर्कुलर इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट कर सकते हो। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 30 मार्च 2022 को सबसे पहली बार ये दिन सेलिब्रेट किया था। यूएनईपी और United Nation human settlement programme jointly इसको बनाने के लिए या मनाने के लिए फैसिलिटेट करते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे डिफरेंट इंटरनेशनल कन्वेंशन की जो न्यूज में थी, जिसमें सबसे पहली है मीनामाता कन्वेंशन ऑन मरकरी। देखिए मरकरी इज पॉल्यूटेंट। कब पॉल्यूटेंट है? जब वो हमारी बॉडी के अंदर चला जाता है, अदरवाइज हवा में उतना पॉल्यूटेंट नहीं है। और पानी के अंदर सबसे ज्यादा मरकरी जो है वो पॉल्यूटेंट के तौर पर वर्क करता है क्योंकि फिशेस के द्वारा कंज्यूम कर लिया जाता है और फिशेस को कंज्यूम करते हैं ह्यूमंस। ठीक है, जो फिफ्थ मीटिंग कॉन्फ्रेंस है मीनामाता कन्वेंशन की, वो जिनेवा के अंदर हेल्ड की गई। पार्टीज ने इनके जो कन्वेंशन के डिफरेंट जो एनेक्सेस थे उनको मेंड आउट किया या अमेंड किया है, जिसमें बताया गया कि सर्टन जो बैटरीज स्विच होते हैं या लैंप होते हैं वो कब तक हमें फेज आउट करने हैं, उनकी तारीख क्या रहेगी जब तक हम उनको यूज करना खत्म कर देंगे। नई रिक्वायरमेंट को भी अग्री किया गया ताकि जो डेंटल एमेलगम है उसको भी फेज डाउन किया जा सके और 2025 तक कोई भी मरकरी जो है वो कॉस्मेटिक में यूज नहीं किया जाएगा, ये लिमिट है। मीनामाता कन्वेंशन ऑन मरकरी जो है ये 2013 के अंदर जेनेवा में अडॉप्ट हुई थी, 2017 में इन्फोर्स हुई है। ये पहली ग्लोबली लीगली बाइंडिंग ट्रीटी है जिसमें ह्यूमन के हेल्थ और environment को हम लोग मरकरी के एडवर्स इफेक्ट से बचाने की कोशिश करेंगे। It is being named after the city in Japan. Japan का ये वो शहर है जहां पे मीनामाता नाम की बीमारी फैली थी। मीनामाता नाम की बीमारी मरकरी से ही फैली थी। ये न्यूरोलॉजिकल डिजीज थी, डिजीज थी जो कि ब्रेन को इफेक्ट कर रही थी। दरअसल वहां के मीनामाता शहर के लोगों ने जिन मछलियों को कंज्यूम किया उन मछली उन मछलियों ने किया था कंज्यूम मरकरी को। कैसे? जिस पानी में वो रहती थी वहां से उन्होंने मरकरी को कंज्यूम किया था, तो मरकरी का वही जहर चला गया लोगों के दिमाग के अंदर और वहां पे हो गई मीनामाता डिजीज। इसकी 144 पार्टीज हैं, 128 जनों ने इनको साइन किया है कन्वेंशन को। इंडिया ने रेटिफाई भी कर रखा है। इंडिया ने ये भी कहा है कि कैसे मरकरी बेस्ड जो प्रोडक्ट है उनको कब तक इंडिया यूज करके खत्म करना शुरू कर देगा और 2025।
तक इंडिया प्रोसेसिंग करना शुरू कर देगा उन प्रोडक्ट की जहां पे मरकरी को फेज डाउन करना है। मीनामाता कन्वेंशन में पार्टी नेशंस को क्या क्या करना होता है, उनको अपनी गोल्ड माइनिंग में, आर्टिसनल में, जहां पे भी उनके जेवरात बनते हैं वहां पे मरकरी के यूज को धीरे धीरे करके खत्म करना होता है। मरकरी का एयर एमिशन जो हवा में एमिट होती है उसको भी रिड्यूस करना है। अब यहाँ ध्यान से देखिएगा, जहां कोल फायर्ड पावर प्लांट होते हैं, कोयले वाले पावर प्लांट, वहां से भी मरकरी एमिट होता है। इसके अलावा मरकरी का जो यूज है बैटरीज में, स्विचेस में, लाइट्स में, कॉस्मेटिक में, उसको भी हम लोग धीरे धीरे फेज आउट करेंगे। सप्लाई और ट्रेड जो है मरकरी का उसको एड्रेस करना ताकि उसका जो यूजेज है वो सही जगह पे ही हो, डिस्पोज अच्छे से मरकरी को किया जा सके। मरकरी एक नेचुरली अकरिंग एलिमेंट है जो एयर, वाटर और सॉइल में मिलता है। Gold mining, coal based thermal power plant, इन सब जगह से ये निकलता है। ये नर्वस सिस्टम के लिए सबसे ज्यादा डेंजरस होता है। इसके अलावा thyroid, kidney, lungs, immune system, eyes, skin सबको ये नुकसान पहुंचाता है। डब्ल्यू एच ओ ने इसको टॉप टेन केमिकल्स में रखा है which are considered as major public health concern. There is no known safe level of exposure. आप ऐसा नहीं कह सकते कि इतने तक आप अगर मरकरी के लिए एक्सपोज होते हो तो आप सेफ हो, कभी भी आप सेफ नहीं हो अगर मरकरी से एक्सपोज हो रहे हो। इन्होंने कोई सेफ लेवल नहीं रखा। अगली बात करेंगे United Nation global framework on chemical के बारे में। सो नया यूनाइटेड नेशन का जो फ्रेमवर्क है ये environment को हार्मफुल केमिकल से बचाने की कोशिश करता है। Fifth international conference on chemical management Bonn Germany के अंदर हुई थी, जहां पे नया फ्रेमवर्क अग्री किया गया। ग्लोबल फ्रेमवर्क ऑन केमिकल जो है इसका फुल नाम है for a planet free of harm from chemical and waste. दरअसल इसमें अट्ठाईस टारगेट दिए गए हैं जिसमें हम लोग केमिकल मैनेजमेंट और वेस्ट मैनेजमेंट पे फोकस करेंगे। ग्लोबल फ्रेमवर्क ऑन केमिकल का मेन टारगेट क्या है? इसका पर्पस है केमिकल और वेस्ट जितना भी जनरेट होता है उसका इलीगल ट्रेड रोकना। हैजर्डस जो पेस्टिसाइड होते हैं उनको धीरे धीरे करके फेज आउट करना, एग्रीकल्चर में दो हज़ार पच्चीस तक उसका यूज खत्म करना, नई पॉलिसीज बनाना जिसमें केमिकल पॉल्यूशन को दो हज़ार तीस तक हम रोकेंगे या खत्म कर देंगे। इसके अलावा जो बॉन कन्वेंशन हुआ है वहां पे बॉन डिक्लेरेशन को अडॉप्ट किया गया। डिक्लेरेशन में भी यही कहा गया कि कैसे हम हार्मफुल केमिकल्स जो है उनको धीरे धीरे करके फेज आउट कर सकते हैं और उनसे अपने एक्सपोजर को दूर कर सकते हैं। आईसीसीएम के बारे में अगर बात की जाए तो दरअसल इन्होंने strategic approach to the international chemical management दो हज़ार छह अडॉप्ट की थी, जो कि एक पॉलिसी है जो बात करती है केमिकल के साउंड मैनेजमेंट की। इसमें डिफरेंट स्टेक होल्डर्स जो है वो पार्टिसिपेंट के तौर पे केमिकल मैनेजमेंट के लिए काम करेंगे। कुछ और कन्वेंशन जो हैजर्डस केमिकल्स से डील करती हैं, जैसे बेसल कन्वेंशन नाइनटीन एटी नाइन की, जिसमें कि जो हैजर्डस वेस्ट होता है और जो उसका डिस्पोजल होता है उसमें आप ट्रांस बाउंड्री मूवमेंट नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है कि वेस्ट आपने यूएसए में जनरेट किया, डंप कर दो जाके चाइना में। Trans boundary movement is restricted. Rotterdam convention nineteen ninety eight जो है वो बात करती है prior informed consent procedure for certain hazardous chemical. मतलब कोई भी केमिकल अगर यूज किया है आपने, आपको दूसरे कंट्री में उसको भेजना भी है तो आप उस कंट्री का पहले प्रायर इन्फॉर्म्ड कंसेंट लोगे, उसको परमिशन लोगे और बोलोगे कि हमारे इस प्रोडक्ट में ये वाला केमिकल यूज हुआ है और ये आपके यहाँ पे वेस्ट बन के निकलेगा अगर आप ये प्रोडक्ट हमसे खरीदते हो। स्टॉकहोम कन्वेंशन दो हज़ार एक जो है ये बात करती है परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट की।
वैज्ञानिक कन्वेंशन 1995 जो है ये वो कन्वेंशन है जो हैजर्डस और रेडियो एक्टिव जो वेस्ट है फॉरेन आइलैंड कंट्री में उनको कंट्रोल करती है, उसके ट्रांस बाउंड्री मूवमेंट को भी रोकती है और खास करके साउथ पैसिफिक रीजन के अंदर उस हैजर्डस वेस्ट के मैनेजमेंट पे काम करती है। अगली बात करेंगे इंसिडेंट एंड ट्रैफिकिंग डाटाबेस की। सो लेटेस्ट जो डाटा है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के इंसिडेंट और ट्रैफिकिंग डाटाबेस का, वहां पाया गया कि रेडियो एक्टिव कंटेमिनेशन जो है वो स्क्रैप्स के अंदर, मतलब जो कूड़ा कचरा होता है जैसे ई वेस्ट हो गया, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है ना, उसके अंदर सबसे ज्यादा पाया जा रहा है। मतलब radioactive waste is also biggest issue now. तो अगर कुछ और फाइंडिंग्स देखी जाए तो इसमें बोला गया कि radio active laced waste product जो होते हैं जैसे कि व्हीकल्स हो गए, शिप्स हो गए, ये रिसाइकिल अच्छे से नहीं हो पा रहे, जिस कारण इसका हैजर्ड मैनेजमेंट जो है वो टफ हो रहा है। सबसे कॉमन सोर्स जो है कंटेमिनेशन का वो फीड मटेरियल है, वो मटेरियल जो कि रिसाइकलिंग इंडस्ट्री से ही ऑब्टेन होता है और ये वेस्ट के तौर पे निकल के बाहर आता है। आईटीडीबी यानी कि आईएई का इंसिडेंट एंड ट्रैफिकिंग डाटाबेस है क्या? दरअसल इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के सेक्रेटेरिएट के द्वारा 1995 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था, जो अलग अलग स्टेट्स को जो भी इलीगल ट्रैफिकिंग होती है रेडियो एक्टिव मटेरियल्स की, न्यूक्लियर मटेरियल की, उसके लिए असिस्ट करता है कि उसको आपको हैंडल कैसे करना है। इसके अलावा रिपोर्टेड इन्फॉर्मेशन, जो भी इनके पास रिपोर्ट जाता है रेडियो एक्टिव वेस्ट से रिलेटेड, जो उसको मेंटेन करते हैं रिपोर्ट को, उसको एनालाइज करते हैं ताकि रेडियो एक्टिव वेस्ट का जो थ्रेट है उससे रोका, उससे बचा जा सके। सो आईएईए की न्यूक्लियर सिक्योरिटी प्लान का ये हिस्सा है। इसका मेन पर्पस स्टेट्स को न्यूक्लियर सिक्योरिटी रिजीम प्रोवाइड करना, साथ में वेस्ट को मैनेज करना, ये सब इसका टास्क है। इसके अलावा ये ग्लोबल एफर्ट पुट करते हैं न्यूक्लियर सिक्योरिटी के लिए, इंटरनेशनल कोऑपरेशन करते हैं और अवेयरनेस क्रिएट करते हैं in the nuclear security field. अगली बात करेंगे बायोडाइवर्सिटी की, जिसमें सबसे पहली न्यूज है इंटरनेशनल कन्वेंशन की और ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क फंड सबसे पहला टॉपिक है। देखिए ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क फंड जो है इसको रिसेंटली रेटिफाई किया गया, कहाँ पे? ग्लोबल environment फैसिलिटी की सेवेंथ असेंबली की मीटिंग हुई थी वहां पे। ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी का जो फंड है ये दरअसल Kunming Montreal global biodiversity framework को फाइनेंस करने के लिए लॉन्च किया गया है। अब कुनमिंग मॉन्ट्रियल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क है क्या? Kunming Montreal global biodiversity framework convention on biological diversity का हिस्सा है। मैंने बोला था ना 1992 के टाइम तीन कन्वेंशन आई थी, तो इसमें से सीबीडी का ये हिस्सा है। आगे देखेंगे तो दरअसल इस फंड में होगा क्या, जीबीएफएफ काउंसिल में कौन कौन से मेंबर्स होंगे? 16 मेंबर डेवलपिंग कंट्री, 14 मेंबर डेवलप्ड कंट्री के और कुछ सेंट्रल ईस्टर्न यूरोप के दो मेंबर। डिसीजन जो है काउंसिल का वो कंसेंसस से लिया जाएगा, आपसी सहमति से। वर्ल्ड बैंक इसका ट्रस्टी होगा। ये सेम वैसे ही मैनेज करेगा जैसे ये बाकी फंड्स को मैनेज करता है, जैसे स्पेशल क्लाइमेट चेंज फंड को मैनेज करता है, ट्रांसपेरेंसी ट्रस्ट फंड को मैनेज करता है। फंड एलोकेशन की बात की जाए तो 20% जो इसका फंड है वो इंडिजिनस लेड इनिशिएटिव से चलाया जाएगा। इसके अलावा स्मॉल आइलैंड डेवलपिंग स्टेट्स जो है उनको प्रायोरिटाइज किया जाएगा, इसमें उनको सपोर्ट किया जाएगा, गवर्नमेंट को, प्राइवेट सेक्टर को भी जो है वो कॉन्ट्रीब्यूट करने के लिए बोला जाएगा। Kunming Montreal global biodiversity framework 2022 में अडॉप्ट किया गया था। कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी की भी सीओपी होती है हर बार, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी। तो इसकी जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी पंद्रहवीं हुई थी जो कि मॉन्ट्रियल कनाडा के अंदर हुई थी, वहीं पे United Nation convention on biological diversity की इस मीटिंग में आपका Kunming Montreal global biodiversity framework adopt किया गया।
ये टारगेट जो है ये दरअसल 2050 तक इंप्लीमेंट होंगे और कुछ 2030 तक, यानी कि चार गोल है ये 2050 तक इंप्लीमेंट करने हैं, तेईस टारगेट है 2030 तक इंप्लीमेंट करने हैं। इससे पहले कौन से टारगेट चल रहे थे, क्योंकि ये तो 2022 में अडॉप्ट हुआ, तो 2020 तक पहले भी टारगेट थे कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के, जिनको हम कहते थे आइची बायोडाइवर्सिटी टारगेट, ये 2020 में एक्सपायर हो गए। पर जितना भी ये फ्रेमवर्क है Kunming Montreal global biodiversity framework, ये लीगली बाइंडिंग नहीं है। This is very important point. यहाँ पे देखिए कुछ गोल्स और टारगेट रखे गए हैं, मतलब आप यहाँ पे समझ सकते हैं, हाईलाइटेड वालों को तो खासा आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले ये यहाँ ध्यान दीजिए कि चार ओवर आर्किंग गोल जो है इनको 2050 तक हमें अचीव करना है। चार कौन कौन से गोल हैं? एक तो ह्यूमन इंड्यूस्ड जो स्पीशीज हैं उनका एक्सटिंक्शन नहीं होना चाहिए। इसके अलावा जो शेयरिंग है बेनिफिट्स का, नेचर के अंदर जो भी हम बेनिफिट पाते हैं ना बायोडाइवर्सिटी से, उसको इक्वली शेयर करना, सस्टेनेबल यूज करना बायोडाइवर्सिटी का, फिर बायोडाइवर्सिटी फाइनेंस का जो गैप है उसको एड्रेस करना, ताकि जो गरीब देश है, कह लीजिए कम डेवलप्ड कंट्रीज है, उनको जो क्लाइमेट चेंज से नुकसान हो रहा है उसको हम रोक पाए, उसकी भरपाई कर पाए। इसके लिए 700 billion dollar per year contribute किया जाएगा। फिर जो 23 एक्शन ओरिएंटेड टारगेट है इनको 2030 तक अचीव करना है, जिसमें सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है 30 इंटू थर्टी डील का टारगेट, जिसमें 30% लैंड, इनलैंड वाटर, मैरीन और कोस्टल इकोसिस्टम को हम लोग 2030 तक प्रोटेक्ट करेंगे। इसके अलावा इन्वेजिव एलियन स्पीशीज जो है उनका रेट जो है उनकी दर 2050 तक कम करेंगे, ग्लोबल फूड वेस्ट को हाफ कर देंगे और हाई बायोडाइवर्सिटी इंपॉर्टेंस के एरिया का लॉस जीरो कर देंगे 2030 तक। 500 बिलियन जो है एनुअली वो हार्मफुल गवर्नमेंट सब्सिडीज के लिए जो दिया जाता है उस अमाउंट को कट कर देंगे। इसके अलावा इन्वेस्टमेंट जो है बायोडाइवर्सिटी फंडिंग गैप में उसको भी मोबिलाइज करेंगे, 200 बिलियन डॉलर पर ईयर इसमें इन्वेस्ट किया जाएगा। अगली बात करेंगे ग्लोबल environment फैसिलिटी की। जीईएफ काउंसिल के द्वारा अप्रूव किया गया कि 1.4 बिलियन डॉलर जो है वो क्लाइमेट चेंज के टैकल के लिए, पॉल्यूशन क्राइसिस के टैकल के लिए मोबिलाइज किए जाएंगे। जीईएफ क्या है? 1991 में मल्टीलेटरल environment फंड के तौर पर इसको एस्टेब्लिश किया गया था, जिसका मेन पर्पस था पैसे को environment बेनिफिट के लिए खर्च करना। ये फंड ग्रांट करता है डेवलपिंग कंट्रीज को जो कि चार एरियाज में प्रोजेक्ट लगा रही हैं। कौन से चार एरिया? क्लाइमेट चेंज के अगेंस्ट, बायोडाइवर्सिटी को रोकने के लिए, इंटरनेशनल वाटर के प्रोटेक्शन के लिए और ओजोन डिप्लेशन के लिए। इसकी इंप्लीमेंटिंग एजेंसी एक नहीं है, काफी है। World Bank, United Nation Development Programme और United Nation Environment Programme. Membership की बात करें तो इंडिया इसका मेंबर है, 186 टोटल मेंबर है। कुछ की ऑपरेशन या की इंफॉर्मेशन इसके बारे में अगर ध्यान रखनी है तो ये लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज फंड को भी ऑपरेट करता है, स्पेशल क्लाइमेट चेंज फंड को भी ऑपरेट करता है। फिर international day for biological diversity हम 22 मई को सेलिब्रेट करते हैं, ये फंड उसके लिए भी मतलब कारागार साबित होता है। इसके अलावा ये कौन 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 सी कन्वेंशन को फंड देता है? कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को, यूएनएफ ट्रिपल सी को, यूएन डबल सी को, Stockholm convention on persistent organic pollutant को, मीनामाता कन्वेंशन ऑन मरकरी को। इसके अलावा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का ये हिस्सा नहीं है फॉर्मली। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे डील करता है बताइए जरा? ओजोन डिप्लीशन से, याद है ना?
ये उसका हिस्सा तो नहीं है, लेकिन कब कभी कभी ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल वाले जो कंट्रीज हैं उनको सपोर्ट करता है ताकि वो वियना कन्वेंशन को या मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को इंप्लीमेंट कर सकें और ओजोन को प्रोटेक्ट कर सकें। जीईएफ की कुछ रिपोर्ट्स के बारे में अगर बात की जाए तो इसकी एक इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है इंक्लूसिव कंजर्वेशन इनिशिएटिव। ये कंजर्वेशन इंटरनेशनल और जीईएफ मिलकर निकालते हैं, जिसमें पाया गया कि जो भी इंडिजिनस पीपल हैं जो कि forty percent of the terrestrial protected areas के अंदर रहते हैं, thirty seven percent of the ecologically intact landscape के अंदर रहते हैं, वहां पे किस तरीके से कंजर्वेशन के इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं, एडेप्टेशन फंड को कैसे सर्कल किया जाएगा इन एरियाज में, उसके बारे में बात की गई। अब बात की जाए अगर आईसीआई की तो जीईएफ के द्वारा दो हज़ार बाईस में इसको इंडोर्स किया गया था। ये दरअसल बात करता है लैंडस्केप्स को, टेरिटरीज को जहां पे हाई बायोडाइवर्सिटी है उनको प्रोटेक्ट करने की, कैसे उनको सिक्योर किया जाएगा। चार कंपोनेंट है इसके, कैपेसिटी बिल्डिंग करना, ग्लोबल ENVIRONMENT के बेनिफिट चेक करना उस एरिया के, लीडरशिप प्रोवाइड करना, वहां पे इंक्लूसिव कंजर्वेशन देना। नेक्स्ट बात करेंगे global declaration of river dolphins की। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखिए global declaration of river dolphin को दो हज़ार तीस तक इंप्लीमेंट किया जाएगा। ग्यारह कंट्रीज के द्वारा इसको साइन किया गया। ये पहला ऐसा ग्लोबल डिक्लेरेशन है जो पर्टिकुलरली रिवर डॉल्फिन पे फोकस करता है। बोगोता कोलंबिया के अंदर इसको साइन किया गया। कोलंबिया कहाँ पे, कौन से कॉन्टिनेंट का हिस्सा है? साउथ अमेरिका का। सो देखिए रिवर डॉल्फिन खासा वर्ड यहाँ ध्यान रखना है, सिंपली डॉल्फिन नहीं है, वो डॉल्फिन जो कि नदियों में पाई जाती है उनकी बात की जा रही है। डिक्लेरेशन कहता क्या है? देखिए डिक्लेरेशन अडॉप्ट करने वाले जो कंट्रीज हैं वो है Bangladesh, Bolivia, Brazil, Cambodia, Colombia, Ecuador, India. India is also part, Nepal, Pakistan, Peru और वेनेजुएला। मेन पर्पस है जितनी भी रिवर डॉल्फिन की स्पीशीज है, चाहे वो एशिया में है चाहे वो साउथ अमेरिका में है, उनका जो डिक्लाइन हो रहा है उसको रिवर्स करना, उनका डिक्लाइन रोकना। इसके अलावा रिवर डॉल्फिन स्पीशीज को सेफ गार्ड करना, उनको फंड दिया जाएगा, हेल्दी रिवर्स जो है उनको प्रमोट करना। रिवर डॉल्फिन की बात की जाए तो जितना भी रिवर सिस्टम हम देखते हैं, हर एक जगह पे जितनी भी नदियां हैं उनमें ये टॉप प्रीडेटर होती हैं, सबसे ऊपर होती है। अच्छा, लैंड के ऊपर टॉप प्रीडेटर में आपको पता है ना, जैसे लॉयन वगैरह आते हैं वैसे ही रिवर में आती है आपकी डॉल्फिन, टॉप प्रीडेटर की कैटेगरी में आती है। अब रिवर डॉल्फिन जो है कौन कौन सी नदियों में प्रोटेक्ट की जाएंगी, कौन कौन सी डॉल्फिन प्रोटेक्ट की जाएगी, वो इस चार्ट से आपको ध्यान रखना है और ये चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। अमेज़न रिवर के अंदर आपकी अमेज़न डॉल्फिन मिलती है जिसको पिंक रिवर डॉल्फिन या बोटो भी कहा जाता है। ये केवल फ्रेश वाटर में मिलती है, इसका आईयूसीएन स्टेटस इंडेंजर्ड है। गैंजेस जो है इसको सुसु कहा जाता है, ये साउंड निकालती है कुछ इस तरीके की और नेशनल एक्वेटिक एनिमल है ये इंडिया का। इसको गंगा और ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम में पाया जाता है। ये इंडिया और बांग्लादेश दोनों जगह मिलती है। इंडेंजर्ड है इसका स्टेटस। क्यों इंडेंजर्ड है? क्योंकि इसकी पोचिंग वगैरह बहुत ज्यादा की जाती है और कई बार सिंथेटिक फर्टिलाइजर एग्रीकल्चर में यूज होते हैं, उसका जब पानी बह के नदियों में चला जाता है तो उससे भी इस डॉल्फिन को नुकसान होता है। इंडस डॉल्फिन को बुलहन कहा जाता है, ये पाकिस्तान और रिवर ब्यास में मिलती है। इंडस रिवर की ही ट्रिब्यूटरी है ब्यास, तो मतलब ये पाकिस्तान और पंजाब के इलाके में इंडिया में पाई जाती है। आईयूसीएन स्टेटस इसका इंडेंजर्ड है। अगली है टुक्सी फ्रेश वाटर रिवर डॉल्फिन जो कि अमेज़न रिवर सिस्टम में ब्राजील, कोलंबिया, इक्वाडोर के अंदर मिलती है। इसका आईयूसीएन स्टेटस जो है वो इंडेंजर्ड है। इरावदी जो है ये इरावदी नदी के अंदर मिलती है जो खास करके म्यांमार से बहती है। ये साउथ और साउथ ईस्ट एशिया में डॉल्फिन पाई जाती है। तीन नदियां इसकी मेन है जहां पे मिलती है। सबसे मेन तो है एरावदी, म्यांमार के अंदर बहती है। फिर है आपकी महाकम जो इंडोनेशिया और बोर्नियो के अंदर नदी बहती है। उसके बाद मेकोंग नदी है।
आईयूसीएन स्टेटस जो है वो इंडेंजर्ड है। अच्छा, ये चीज ध्यान रखिएगा कि साउथ ईस्ट एशिया जो है उसमें मेकोंग रिवर जो है ये एक ऐसी रिवर है जो कि लगभग वहां के सारे एरिया से बहती है, चाहे वो आपका आ, क्या बोलते हैं म्यांमार हो, चाहे वो आपका थाईलैंड हो, चाहे वो आपका कंबोडिया हो, ठीक है। ये ज्योग्राफी का हिस्सा वहां आपने पढ़ा होगा। अगली बात करते हैं protection of plant varieties and farmer right act के बारे में। दिल्ली हाई कोर्ट ने पेप्सिको इंडिया होल्डिंग की एक अपील थी उसको डिसमिस कर दिया, क्योंकि उन्होंने अपील किसके खिलाफ की थी? उन्होंने अपील करी थी एक ऑर्डर के खिलाफ। 2021 में एक ऑर्डर आया था कि जो भी पोटैटो की वैरायटी का रजिस्ट्रेशन पेप्सिको इंडिया के पास है वो रजिस्ट्रेशन मान्य नहीं है। तो दरअसल इन्होंने इसी के खिलाफ अपील करी थी, वो अपील भी खारिज होगी। तो पूरा केस समझिए जरा क्या है। एफ एल 2027 वैरायटी है पोटैटो की, इसको इंट्रोड्यूस किया गया था पेप्सी के द्वारा 2009 में, और ये कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के थ्रू मतलब आपकी स्टार्ट की गई थी, मतलब किसानों के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया गया था कि वो इस आलू को अपनी जमीन पे उगाएंगे। ये जो वैरायटी थी ये protection of plant variety and farmer right act 2016 के अंदर रजिस्टर की गई थी। 2019 में पेप्सिको ने कुछ गुजरात के जो फार्मर्स थे, किसान थे, उनको सू कर लिया कोर्ट के अंदर। उनको ये कहा कि जो हमारा कॉन्ट्रैक्ट वाला वैरायटी है आलू का, आप उसको इलीगली क्या कर रहे हो, ग्रो कर रहे हो, क्योंकि वो रजिस्टर्ड पोटैटो वैरायटी है। 2021 में रजिस्ट्रेशन जो था एफ एल 2027 का वो खारिज कर दिया गया। क्या खारिज कह के खारिज कर दिया गया कि जो आप कह रहे हो कि वो रजिस्टर्ड पोटैटो का वैरायटी है, आपने उसका रजिस्ट्रेशन जो करवाया वो इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन देके कराया और आप फार्मर्स के बेसिक राइट को खींचने की कोशिश कर रहे हो, क्योंकि दरअसल जो वो आलू उगा भी रहे थे कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से वो तो बेसिक सा आलू था, उसमें कुछ स्पेशल चीज नहीं थी जो पेप्सिको वालों ने डेवलप की हो। बस वो किसानों को रोक रहे थे कि वो आलू ना उगा दे वो वाला, क्योंकि वो आगे चल के उस आलू से अगर लेस बना देते सेम वैसे, है ना। तो देखिए यहाँ पे वही बात हुई कि आप आलू की वैरायटी को ऐसे बोल रहे हो कि हमारा पर्टिकुलर रजिस्टर्ड है या हमारा डोमेन है, ऐसा नहीं है, इसलिए उनका ये केस पेप्सिको का जो था वो खारिज कर दिया गया। लेकिन अब फिर से अपील करें तो फिर भी खारिज होगी। Protection of plant variety and farmer right act 2001 में आया था। ये अग्रीमेंट ऑन ट्रिप्स का हिस्सा है। ट्रिप्स क्या है? Trade related aspect of intellectual property right. TRIPS आपका मतलब इंटरनेशनल लेवल पे जो भी ट्रेड्स होता है डब्ल्यू एच ओ के अंदर, उसी का एक कह लीजिए कन्वेंशन है जो डील करता है कि अलग अलग कंट्रीज में कैसे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स जो है वो प्रोवाइड किए जाएंगे अलग अलग प्रोडक्ट्स को। तो ये ट्रिप्स का हिस्सा है आपका ये जो एक्ट है, ये international union for protection of new variety of plant 1978 जो है उसके गाइडलाइन के साथ मेल खाता है, मिलता जुलता है। वर्ल्ड का इकलौता ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का लेजिस्लेशन है जो कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स ग्रांट करता है, ना केवल प्लांट ब्रीडर्स को जो प्लांट ब्रीड करते हैं उगाते हैं, बल्कि किसानों को भी। इसके अलावा जो आपका यूपीओवी है जो कि protection of new variety of plant वाला है, ये सिर्फ प्रोटेक्शन किनको देता है? ये देता है नई वाली वैरायटी को जो कि अभी वैरायटी किसानों के द्वारा उगाई जाती है, पर जो एग्जिस्टिंग Protection of not only new but even existing variety. हाँ, ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि यूपीओवी जो है ये नई वाली वैरायटी को प्रोटेक्शन नहीं देता है, नई वाली वैरायटी को ही प्रोटेक्शन देता है, एग्जिस्टिंग वैरायटी को प्रोटेक्शन नहीं देता है। इसका मतलब ये हुआ कि जो भी वैरायटी एग्जिस्ट कर रही है, जिसको कि पहले उगाया जा रहा था, केवल ब्रीडर्स के पास उगाने का राइट था, अभी भी ब्रीडर्स के पास ही उसको उगाने का राइट है, किसानों के पास नहीं है। ये बात करता है यूपीओवी। लेकिन अगर हम हमारे वाले की बात करते हैं प्रोटेक्शन ऑफ प्लांट वैरायटी की, तो इसमें ये है चाहे कोई पुरानी वैरायटी है चाहे कोई नई वैरायटी है फसल की, उसको उगाने का जो हक है वो प्लांट ब्रीडर का भी है, फार्मर्स का भी है। ठीक है, इसके अलावा ये फार्मर्स के राइट को प्रोटेक्ट करता है क्योंकि प्लांट की जो जेनेटिक रिसोर्सेज होते हैं उनको उगाने का, उनकी हर एक खेती बाड़ी का हक जो है वो किसानों का सबसे पहले है। इसमें प्रोटेक्शन पीरियड की बात की गई है कि ट्रीज और वाइन्स के लिए अठारह साल का प्रोटेक्शन होता है, अगर आप मतलब रजिस्ट्रेशन करवा के अपने नाम पे करना चाहते हो उस पर्टिकुलर वैरायटी को। क्रॉप्स के लिए पंद्रह साल होता है, एक्सटेंड वैरायटी के लिए पंद्रह साल होता है। कौन कौन सी अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबल है? Protection of plant variety and farmer right authority, जिसको डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर या मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के तहत एस्टेब्लिश किया गया था। मेन पर्पस यही है नई नई वैरायटी प्लांट की उगाना, उनका रजिस्ट्रेशन करवाना, उनका डेवलपमेंट करना और कमर्शियलाइजेशन करना। Plant variety protection appellate tribunal भी लगाया गया है जो कि एक साल के अंदर अपील को डिस्पोज ऑफ कर देता है। डिसीजन को हाईकोर्ट में चैलेंज किया जा सकता है। कौन कौन से राइट्स हैं के अंदर? ब्रीडर का राइट। सबसे पहले ब्रीडर का हक क्या है कि ये एक एक्सक्लूसिव राइट है जिसमें हम लोग आ, क्या करते हैं एक्चुअल में, जो भी वैरायटी है उसको सेल करेंगे मार्केट में, उसको डिस्ट्रीब्यूट करना, उसको इंपोर्ट करना, उसको एक्सपोर्ट करना, ये प्रोटेक्टेड वैरायटी रहेगी, इसको केवल ब्रीडर ही हैंडल कर सकता है और ये सेलिंग, मार्केटिंग, ये सब ब्रीडर का हक रहेगा। रिसर्चर का क्या राइट रहेगा कि वो किसी भी रजिस्टर्ड वैरायटी को रिसर्च के लिए यूज कर सकते हैं। इसके अलावा इनिशियल सोर्स ऑफ वैरायटी जो है उसको भी यूज कर सकते हैं अगर वो नई वैरायटी उससे डेवलप करना चाहते हैं। फार्मर के क्या क्या हक रहेंगे कि वो रजिस्टर कर सकते हैं, प्रोटेक्ट कर सकते हैं किसी भी नई वैरायटी को, वो सेव कर सकते हैं, उसको यूज भी कर सकते हैं, सो कर सकते हैं, बीज सकते हैं उस वैरायटी को। जैसे उन्होंने बोला ना कि वो आलू बीज नहीं सकते, तो ऐसा नहीं है, सो करने की उनके पास है मतलब राइट। रीसो कर सकते हैं, एक्सचेंज कर सकते हैं, अपने ही फार्म प्रोड्यूस को वो शेयर, उसका जो शेयर है उसको बेच भी सकते हैं मार्केट के अंदर, मतलब उस सीड से जो भी उन्होंने उगाया उसको मार्केट में बेचने का भी हक रखते हैं। इसके अलावा ब्रांडेड सीड जो है वो भी वो बेच सकते हैं। फिर नॉन परफॉर्मेंस अगर रहता है उस वैरायटी का, मतलब उससे कुछ खास नहीं निकला तो फार्मर को कॉम्पेंसेशन भी मिलेगा। International union for the protection of new variety of plant की अगर बात की जाए तो इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो international convention for protection of new variety of plant के तहत एस्टेब्लिश की गई थी। 1961 में इसको अडॉप्ट किया गया, हेडक्वार्टर जिनोवा के अंदर है, इंडिया इसका मेंबर नहीं है।